मैंने पहले ही कहा था मद्ध प्रदेश में कोई कांटे की टकर नहीं है भारती जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी जो एकजिक पोल कह रहा है वो लगभग जन भावनाएं हैं और हम भारी बहुमत से जीतेगे मैंने पहले ही कहा था मद्ध प्रदेश में कोई कांटे की टकर नहीं है भारती जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी प्रधान मंत्री जी के प्रती प्रेम उनका नेत्रत्व अमित साहजी की रणनीती नड्डा जी की का मार्ग दर्शन कारिकरताओं का अनथक परिश्रम और हमारी प्रदेश की सरकार की अनेकों योजनाएं जिनने जनता की जिन्दगी बदली है और विकास ये इस पस्ट बताते थे के भारती जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी मैं तो हमेशा आत्म विस्वास से भरा रहा और मैंने सदेब कहा कि जो एक्जिक पोल कह र आपफ़ा बनाय हैं औलो हम भारी भूमत से जीता कि किया क्ल लगता है लाटली बेहना का कमाज है काटी की टकर काटी की टकर लाटली बेहना उने सारे काटे निकाल दी मैने ऐसा चुनाओं नहीं देखा कि जहां जाते थे पुरसों की भीड़ तो होती थी लेकिन उससे ज़्यादा बेहने आती थी बेटी आती थी बच्चे भी आते थे और बेहनों का जो लाड़ और प्यार मिला वो अद्वुत और अभुत पूर्व है अभी भी मैं कई जगे जाता हूं तो बेहन दोड़ के जाती और ये कहती कि भीया अपन जीत रहें वो ये नहीं कहती कि बीजेपी की सरकार बनेगी कि आपकी सरकार बनेगी वो ये कहती कि अपन जीत रहें अपन जीत रहे हैं मतलब बीजेपी की जीत में बेहनों को अपनी जीत दिखाई दे रही है और इसलिए लाडली बेहना ने सच मुछ में चमतकार किया है वोटिंग के बाद हमारे बीजेपी की कई नेताओं से बात हुई अनुप चर्चा में भी आप एक सोचालिस तक पहुच पारे एक सोबीज पच्छीस एक सो तीस तक ही पहुच पारे तरह लेकिन यह तो मनलत जिस तरह बताया जा रहा है आप चालिस सबसे हाईस्ट आपका त लेकिन अब ये तो मिट से भी थोड़ा जादा देखो मैंने केवल संभल के बोला था लेकिन मैंने कई जगे ये कहा कि जिस धंग से बेहनों का स्नेह और प्रेम मिल रहा है और जनता की जैसी भीड उमड रही है नतीजे अब प्रित्यासित आएंगे अभूत पूरु आएंग अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं